क्लास के लिए क्लास के लिए सभी एक्जाम के लिए क्लास इंप्सटेवल इस में हम समझेगे देखेंगे और विचार करेंगे सोचना और practical करना बहुत ज़्यादा important हो गया है आज के समय में तो इसलिए सिर्फ हम रटेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, बलिकि समझेंगे, सोचेंगे और विचार करेंगे और फिर question को ठीक करेंगे तो चलिए start करते हैं class को यहाँ पर देख सकते हैं यह Hindi की class है हमने कल हिंदी भासा का क्रम देखा था हिंदी भासा का विकाश क्रम के हमारी हिंदी है उसका विकाश किस तरह हुआ था उसका एक क्रम था वो हमने कल देखा था, अगर आपने वो class नहीं देखी तो काफी important class है तो आप सभी उसको जाकर के देख लें, वहाँ से 2-3 question बनते ही बनते हैं important हो जाता है वहाँ से, अगर एक exam दे रहे हो तो वहाँ से कम से कम 2 question बनते ही बनते हैं तो आपको यह धिहान रखना है, उस class को जरूर ही देखना है यहाँ से भी आप से 2 question बनने की पूरी-पूरी संभावना है तो यहाँ से आपको यह बाली class है, वो अच्छे से देखनी है जादा time लेंगे, अगर एक class में से आपके 2 question बनते हैं तो फिर बुराई क्या है उसे आप क्यों नहीं अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो हम किसे अच्छे से पढ़ने वाले हैं यहाँ पर देख सकते है हिंडी छेत्र की समस्त बोलियों को पांच बर्गों में बाता गया है हिंदी छेत्र कौन सा हिंदी छेत्र होता है आप सभी को पता है यह हमारा प्यारा भारत है यह हमारा क्या हो जाएगा प्यारा भारत हो जाएगा एक मिरट देखो यह हमारा क्या है प्यारा भारत है छोटा सा भारत बनाने की कोशिश करते हैं ठीक है यह भारत है अब हिंदी कहां कहां बोली जाती है हिंदी भासा चेत्र कौन सा है तो आप सभी को पता है जो यह उत्तर का चेत्र है इतना चेत्र यह सभी क्या है हिंदी भासा का चेत्र है यह इतना चेत्र है ना इसमें हिंदी बोली जाती है तो हम इसी चेत्र के बारे म पढ़ने वाले हैं हिंदी चेत्र की समस्त बोलियों को पांच बर्गों में बाटा गया है इन बर्गों को उपभासा कहा गया है इन बर्गों को जो पांच बर्ग हैं उन्हें उपभासा कहा गया है और इन उपभासाओं के अंतरगत ही हिंदी की सत्रे बोलियों आती हैं यानि कि हिंदी में कितनी बोलियों हैं सत्रे बोलियों हैं हिंदी एक भासा है और उसमें सत्रे बोलियों बोली जाती हैं एक्जामनर आपसे पूछेगा पश्मी हिंदी में कितनी बोलियां बोली जाती है तो आपको ऐसे बताना है कि इतनी बोलियां बोली जाती है या फिर यह पूछ सकता है कि निम्नलिकित मैंसे कौन सी भासा पश्मी हिंदी में नहीं बोली जाती है तो आप पता लगाएंगे कि ये नहीं बोली जाती है वैसे बूचेगा कि पश्यमी हिंदी किस किस राज्य में बोली जाती है तो आप बताएंगे कि इस इस राज्य में पश्यमी हिंदी बोली जाती है तो इस तरह से मैंने आपको पहले बता दिया है कि एक्जाम ना आपसे क तो देखो ये उपभासा हैं, हमने क्या कहा था कि हिंदी छेत्र की समस्त बोलियों को पांच बर्गों में बाटा गया है, इन बर्गों को उपभासा कहा गया है, तो पांच जो बर्ग थे उनको क्या कहा गया उपभासा, तो यहीं पर ये पांच उपभासा हैं, फिर इन उप 6-6 थ्याओद, सौरसे निंद्ऄ, शौरसेन ही बाउपासगे इसमें 5 बोली जाती पहले आती आपको यहां रखत ना है सौरसेन, सौरसेमी बाउपासा में 5 बोली जाती पहले लगा पुदल आती है अब भारत का पश्मी भाग कौन से है ये वाला तो यही है हमारा सौर सेनी, सौर सेनी में पश्मी हिंदी, पश्मी हिंदी में पांच बोलियां हैं, तो पांच बोलियां कौन सी है, खडी बोली, ब्रजभासा, कन्नोजी, बुंदेली और हर्यानवी, खडी बोली यही बोली ज पशिम ही हिंदी वही ही हमारी गंगा नदी के गंगा नदी तो उसमें बहुत सारे यह थ्म, तो केसे खड़ी मोली, ब्लजवासा, केसे करनोजी वी बन्युति अब भी खांग adesso यह आपको ध्यान रखना है यहां पर कि शेत्र में बोली जाती है यह पश्मी हिंदी तो आपको ध्यान रखना है हर्याना और उत्तर प्रदेश में पश्मी हिंदी बोली जाती है हर्याना और उत्तरप्रदेश पश्मी हिंदी बोली जाती है, आफ देखते हैं र हर्याना के लोग खड़ी बोले बोलते हैं, are तो वह हिंदी मैं तो थोड़ा वर्यडों को ऊपर नीचे बोलते हैं, वैसे ब्रज हिंदी में जो बहास किलके बोली जाती는 हैं मतुरा में जिसे हम पश्यमी हिंडी भी कहते हैं और इसमें पांच बोलियां है उत्तर प्रिदेश और हर्याना में यह जाती है झाख जंद Music में पूरी हिंडी के लिए तो इसमें पूरबला भाग आता यानि कि ये वाला भाग, भारत का पूरव वाला भाग, जिसमें हिंदी बोली जाती है, उसमें तीन बोलियां बोली जाती है, पूर्वी हिंदी में, 36 गड़ी, अबदी और भगेली 36 गड़ में अबदी और भगेली तो यहां धान रखना है 36 गड़ी, अबदी और भगेली CAB से इस ट्रिक से याद कर सकते हैं इसकी ट्रिक क्या हो जाएगी CAB कौन से छेतर में बोली जाती है मध्यप्रदेश, 36 गड़ और उत्तरप्रदेश इसकी ट्रिक क्या हो जायेगी CU-M यनि कि कम ठीक है कम मध्यप्रदेश, 36 गड़ उत्तरप्रदेश कम CU-M तो ऐसे याद रख सकते हैं कि जो हमारी अर्ड मागदी है जो पूर्वी हिंदी में आती है ये तीन बोलियां बोली जाती है, 36 गड़ी, अवधी, भगेली, C, A, B, इसको हम बुला रहे हैं कम, C, U, M, तो C से क्या हो जाएगा, 36 गड़, M से मध्यप्रदेश और U से उत्तरदेश, नेट्स है हमारी मागदी, मागदी में बिहारी हिंदी आती है, जिसमें तीन बोलियां आती हैं, बोजपुरी, मैथली और मगदी, तीन बोलियां आती हैं, इसकी ट्रिक क्या है, बम्, यहनि कि B, M, M, ट्रिक याद रखेंगे आप 2MB, जैसे GBMB होता है न, वैसे आप 2MB से इसे याद रखेंगे, किस हेतर में बोली जाती है, तो इक बिहार और उत्तरदेश में बोली जाती है, पहली हर्याना उत्तरदेश, दूसरी थी हमारी 36 गड़ मध्यप्रदेश उत्तरदेश, और तीसर यह हमारी बिहार और उत्तरदेश उन्ही के UB, UB, नेक्स्ट है हमारी राजस्थानी हिंदी, राजस्थानी हिंदी में चार बोली आती है, राजस्थानी हिंदी में चार बोली आती है, हमने राजस्थान को चार पार्स में डिवाड़ कर सकते हैं, उत्तरी राजस्थान, पश्मी राजिस्तान, दक्षडी राजिस्तान और पूर्वी राजिस्तान, उत्री राजिस्तान में मेवाती बोली जाती है, पश्मी राजिस्तान में मारवाडी बोली जाती है, दक्षडी राजिस्तान में माली बोली जाती है, और पूर्वी राजिस्तान में जैपुरी ज जानाजाता है किस नाम से नम से धौड़ाडी के यह नाम से हिंदी हो भी राजस्थानी धिव्यान हो गई उत्री-प मालवी और पूरव में नहीं दोड़ाडी तो इसके ट्रिक क्या हो जाएगी M M M J यानि कि J 3 M J 3 M एक J है और 3 M है इस तरह से आप इसे यार कर सकते हैं और ये छेत्र कौन सा हो जाएगा राजस्थान नेक्स्ट है खस अपब्रंस खस अपब्रंस जिसमें पहाडी हिंदी आती है खस अपब्रंस में पहाडी हिंदी आती है इसमें दो भासाएं आती है यानि दो बोली आती है कौन सी गड़वाली और कुमाउनी गड़वाली और कुमाउनी अब आपको गड़वाल से ही पता चल रहा होगा कि ये पहाडी शेत्र की है और पहाडी छेतर का है हिमाचल प्रदेश उत्राखंड तो ये हिमाचल प्रदेश और उत्राखंड की है गड़वाली और कुमाउनी इसकी ट्रिक क्या है जी के जी के तो यहां देख सकते हैं कौन सा छेतर हो जाएगा उत्राखंड और हिमाचल प्रदेश इसके छेतर हो तो हिंदी चेतर में पांच उकभासाएं और सत्रे बोलियां, पांच उकभासाएं, सत्रे बोलियां, पांच उकभासाएं कौन सी, सौरसेनी, अर्दमागदी, मागदी, राजिस्थानी और खस अपड़न्स, सत्रे बोलियां कौन सी, खडी बोली, ब्रजबासा, कन्नोजी, ग बड़वाली और कुमायुनी ठीक है तो पांच और तीन साथ और तीन नो नो चाट तेरह 14 15 16 17 तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है यह हमारी हो गई भासा और भासा है बासा और बासा यहां पर हो जाती है बोलियां हो जाती है तो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे समास सम संदी की क्लास होगी कल की यह क्लास होगी हमारी तो यह क्लास आपको कैसी लगी कमेंट शेशन में जरूर बताना इसकी पीडिया टेलीग्राम पर में जाएगी ओके तो जै हिंच जै भारत जब तक देखते रहें प्याइस स्टड़ी चैनल ओके